Welcome friends हमारे YouTube channel RK Nursing Academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को और आंसर दें। फ्रेंड्स सभी सिंपल क्वेश्चन है और कई कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। तो चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर दें। लेप्रोसी is also called as, कुष्ठ रोग को यह भी कहा जाता है। कुष्ठ रोग को और किस नाम से जाना जाता है फ्रेंड्स बताएं क्या होगा इसका right answer. Leprosy is also called as, जो कुष्ठ रोग है इसे हम दूसरे किस नाम से जानते हैं या फिर पुकारते हैं, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Leprosy is also called as. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, हेंसन डिसीज। ठीक है, कुष्ठ रोग को हम हेंसन डिसीज के नाम से भी जानते हैं। चलिए यहाँ पे एक्सप्लेन को देखते हैं हम कि कुष्ठ रोग अर्थात लेप्रोसी को हेंसन रोग या हेंसन डिसीज के नाम से भी जाना जाता है। कुष्ठ रोग शिशुओं से लेकर बूढ़ों तक के लोगों को हो सकता है। जो कुष्ठ रोग है ये चाइल्ड से लेकर फ्रेंड्स जो एडल्ट तक को भी हो सकता है, चाहे वो बूढ़ा हो, जवान हो या फिर बच्चा हो, किसी को भी हो सकता है। यह माइकोबैक्टीरियम लेप्री नामक बैक्टीरिया के द्वारा फैला, फैलाया जाने वाला एक प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। ठीक है, अर्थात यह फैलने वाला, ठीक है, फैलाया जाने वाला नहीं है। ठीक है, यह माइकोबैक्टीरियम लेप्रोसी या लेप्री नामक बैक्टीरिया के द्वारा फैलने वाला एक प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। यह लंबे समय तक रहने वाला और लगातार बढ़ने वाला संक्रमण होता है लेप्रोसी, जिसे कुष्ठ रोग कहा जाता है फ्रेंड्स। यह मुख्य रूप से इन्फेक्शन शरीर की नसों, हाथ पैर, नाक की परत और ऊपरी श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है फ्रेंड्स। कुष्ठ रोग नसों को क्षतिग्रस्त कर देता है। कुष्ठ रोग है यह आपकी वेंस को क्षतिग्रस्त कर देता है और त्वचा के, त्वचा में घाव एवं मांसपेशियों में कमजोरी पैदा करता है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो। पढ़ें क्वेश्चन नंबर दो को और आंसर दें। आप पहले अच्छे से इसे पढ़ लें फिर आंसर दें। क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ें तभी आंसर दें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। और फ्रेंड्स जितना हो सके आप लोग रिवीजन करें, ठीक है, प्रैक्टिस करें। जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही परफेक्ट होंगे। पढ़ें क्वेश्चन को। White cheesy material on the skin of newborn present at birth is called. जन्म के समय मौजूद नवजात शिशु की त्वचा पर सफ़ेद चीज जैसे पदार्थ को क्या कहा जाता है फ्रेंड्स बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। पहले आप अच्छे से पढ़ें क्वेश्चन को। White cheesy material on the skin of newborn present at birth is called, क्या होगा इसका राइट आंसर?
पहले आप क्वेश्चन को पढ़ लें। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, वर्निक्स कैसोसा। क्या होगा? वर्निक्स कैसोसा होगा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कमेंट बॉक्स में भी आंसर दें, जिससे आपकी तैयारी और भी बेहतर हो सके। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक्सप्लेन को देखते हैं कि वर्निक्स कैसोसा जटिल प्रोटीन और लिपिड पदार्थ के होते हैं या पदार्थ होते हैं जो भ्रूण के सिबेसियस ग्रंथि में बनते हैं। जो भ्रूण के सिबेसियस जो ग्लैंड्स होती है उसमें बनते हैं। यही पदार्थ नवजात शिशु की त्वचा पर मौजूद होते हैं। लानुगो, अब यहाँ पे देखिए लानुगो क्या है फ्रेंड्स, ये ये छोटे छोटे रुए जैसे बाल होते हैं, ठीक है, जिसे लानुगो कहा जाता है फ्रेंड्स। लानुगो क्या होते हैं? ये छोटे छोटे रुए जैसे बाल होते हैं जो नवजात शिशु के शरीर पर पाए जाते हैं। आप सभी लोगों ने देखे होंगे। एमनियोटिक द्रव, एमनियोटिक फ्लूइड क्या है, इसे भी आप अच्छे से समझते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो आप अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। गर्भावस्था में भ्रूण के चारों ओर, गर्भावस्था में भ्रूण के चारों ओर एमनियोटिक द्रव पाया जाता है, जो कि भ्रूण को गर्भ में स्वस्थ एवं सुरक्षित रखने में मदद करता है। ये जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है जिसमें बच्चा जो आपका भ्रूण होता है वो तैरता रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे ब्राउन फैट क्या है, ब्राउन फैट के बारे में आप अच्छे से समझ लें। ब्राउन फैट, ब्राउन फैट को एपिडोज ऊतक भी कहा जाता है। जो ब्राउन फैट होता है इसे एपिडोज ऊतक भी कहा जाता है। यह सर्दी के समय में सक्रिय हो जाता है। ये क्या करता है, जब ठंड का मौसम आता है, विंटर के समय क्या होता है, ये एक्टिव हो जाता है, सक्रिय हो जाता है। ये हमारे शरीर में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले ऊतक होते हैं। ये क्या होते हैं, हमारे शरीर में पाए जाने वाले जो प्राकृतिक रूप से नेचुरल टिश्यूज होते हैं, जो ऊष्मा अर्थात हीट उत्पन्न करते हैं। क्या करते हैं, ये ऊष्मा पैदा करते हैं, जिससे आपकी बॉडी गर्म रहे तथा शरीर के ताप को नियमित रखने में मदद करते हैं। शरीर का टेम्परेचर है उसको कंट्रोल करने में मदद करते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। पढ़ें क्वेश्चन नंबर तीन को, पढ़ें क्वेश्चन को और आंसर दें friends. Following menopause the main cause of fracture among female is. रजोनिवृत्ति के पश्चात महिलाओं में हड्डी चटकने की मुख्य वजह क्या है? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और जितने भी क्वेश्चन है सभी रिपीटेड हैं, पूछे गए क्वेश्चन हैं, तो आप अच्छे से पढ़ लें। कहा जा रहा है कि following menopause the main cause of fracture among female is. महिलाओं में मेनोपाज के पश्चात या मेनोपाज के बाद जब महिलाओं का पीरियड बंद हो जाता है, और ऐसा तभी होता है फ्रेंड्स जब महिलाओं की जो एज है वो एक अपने निर्धारित समय तक पहुंच जाती है। 45 से 50 साल ये एक एवरेज पीरियड होता है फ्रेंड्स। 45 से 50 साल की उम्र पर पीरियड्स आने बंद हो जाते हैं, ठीक है। तो इसे रजोनिवृत्ति कहा जाता है। रजोनिवृत्ति के पश्चात महिलाओं में हड्डी चटकने की जो मुख्य वजह, हड्डी चटकने की मुख्य वजह फ्रेंड्स यही होती है कि क्या होता है कि जो प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन हार्मोन्स का जो सिक्रेशन है वो फ्रेंड्स बंद हो जाता है, ठीक है। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का जो लेवल है, जो सिक्रेशन है, वो क्या होता है, काफ़ी मात्रा में कम हो जाता है, अगर यूं कहें कि बंद ही हो जाता है। इसी वजह से महिलाओं में बुढ़ापे में हड्डियां चटकने की जो संभावना है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अब यहाँ पे आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर, पहले आप अच्छे से पढ़ लें। देखिए हार्मोन्स इम्बैलेंस, जैसे कि मैंने अभी बताया हार्मोन्स इम्बैलेंस, प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन दोनों हार्मोन्स क्या होते हैं, इम्बैलेंस, ठीक है, कम हो जाते हैं, सिक्रेशन इनका कम हो जाता है। और ऑस्टियोपोरोसिस क्या होता है, हड्डियां फ्लेक्सिबल हो जाती हैं, लचीली हो जाती हैं, हड्डियां चटकने का डर रहता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा। क्या होगा, ए और बी दोनों होंगे, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन को थोड़ा सा देख लेते हैं कि रजोस्राव प्रावस्था के बाद, जैसे कि मैंने अभी बताया रजोनिवृत्ति जिसे मेनोपाज कहा जाता है, और मैंने ये भी बताया कि कब होता है, ठीक है। तो ये 45 से जब 50 साल की उम्र हो जाती है महिलाओं की तो ये अपने आप बंद हो जाता है, ठीक है, इसका सिक्रेशन अपने आप ही बंद हो जाता है, ठीक है। स्त्रियों में मादा हार्मोन्स जो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन होता है, इनकी मात्रा काफ़ी कम हो जाती है, हालांकि रिलीज होते हैं बट काफ़ी कम मात्रा में रिलीज होते हैं। साथ ही अस्थियों में अस्थि खनिज घनत्व जिसे हम बीएमडी कहा जाता है, ठीक है, बोन्स मिनरल डेंसिटी होता है, ये जो बीएमडी है इसे हम बोन मिनरल डेंसिटी कह मतलब कहते हैं। फ्रेंड्स ये क्या होता है कि जो हड्डियों का घनत्व होता है, ठीक है, सघनता जो हड्डियों में घनत्व होता है वो क्या होता है, कम हो जाता है, जिसकी वजह से ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है, मतलब हड्डियों का लचीलापन हो जाता है, हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। इन दोनों कारणों के कारण रजोस्राव के पश्चात महिलाओं में अधिकांश हड्डी चटकती हैं। तो बहुत ज़्यादा संभल कर चलने की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा सावधानी की ज़रूरत होती है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर चार पढ़ें। क्वेश्चन नंबर चार को, effect of polyhydramnios in pregnancy is, गर्भावस्था में पॉलीहाइड्रोमिनोज का प्रभाव है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, पहले आप अच्छे से पढ़ें फिर आंसर दें। Effect of polyhydramnios in pregnancy is, simple question है, पढ़ लें पहले अच्छे से। प्रोलैप्स ऑफ कॉर्ड, गर्भनाल को आगे की ओर बढ़ाओ, या मल प्रेजेंटेशन पीपीएच, प्रसव के बाद बहुत ज़्यादा रक्तस्राव का हो जाना, या फिर option D all of all of these. यहाँ पे फ्रेंड्स ऑप्शन डी ही राइट होगा, ऑल ऑफ दीज. यहाँ पे हम एक्सप्लेन को देखते हैं।
पॉलीहाइड्रोमिनास या फिर हाइड्रेमिनास वह असामान्य स्थिति है जिसमें भ्रूण के चारों ओर एमनियोटिक जो द्रव होता है, एमनियोटिक फ्लूइड होता है, इसकी अतिरिक्त मात्रा क्या होती है, बढ़ जाती है। भ्रूण के गुर्दे अर्थात किडनी द्वारा एमनियोटिक द्रव का स्राव होता है, जिससे भ्रूण मूत्र अर्थात फेटस यूरिन द्वारा गर्भ में तैरता रहता है और भ्रूण द्वारा ही श्वसन क्रिया में इस द्रव का अवशोषण कर लिया जाता है। इस तरह एमनियोटिक या एमनियन द्रव का गर्भाशय में संतुलन बना रहता है। इसके निम्नलिखित लक्षण भी हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रसव अवधि का बढ़ना, अपरिपक्व प्रसव पीड़ा के कारक कारण अपरिपक्व प्रसव, प्रीटर्म डिलीवरी, जल वाली झिल्ली का जल्दी फटना, सांस लेने में तकलीफ होना, प्रसव के बाद अतिरिक्त रक्तस्राव पीपीएच भी हो जाता है, बच्चे की स्थिति का बिगड़ना जिससे प्रसव में कठिनाई। तो ये सारी समस्याएं होती हैं फ्रेंड्स। तो चलिए लास्ट पॉइंट है यहाँ पे अम्बिलिकल कॉर्ड, जिसे गर्भनाल कहा जाता है, इसका बढ़ जाना एवं बच्चे के चारों तरफ जाल सा बन जाना आदि। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच। पढ़ ले क्वेश्चन नंबर पाँच को, फिर आंसर दें। पहले आप अच्छे से पढ़ें फिर आंसर दें। और फ्रेंड ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कमेंट बॉक्स में भी आंसर दें। बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है और इसी तरह के क्वेश्चन पूछे आते हैं। पढ़ें क्वेश्चन को। How many extra calories are needed during pregnancy? गर्भावस्था के दौरान कितनी अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है, बताएं friends. How many extra calories are needed during pregnancy? गर्भावस्था के दौरान कितनी अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है फ्रेंड्स, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स तीन सौ, ठीक है, ऑप्शन बी राइट होगा। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन को देखते हैं कि गर्भवती महिलाओं को एक दिन में लगभग तीन सौ अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है। सामान्य वजन वाली गर्भवती महिलाओं के लिए कैलोरी की मात-, कैलोरी की सही मात्रा पहली तिमाही के दौरान प्रतिदिन लगभग अठारह सौ कैलोरी, दूसरी तिमाही के दौरान प्रतिदिन लगभग बाईस सौ कैलोरी और तीसरी तिमाही के दौरान प्रतिदिन लगभग चौबीस सौ कैलोरी की आवश्यकता होती है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः। पढ़ें क्वेश्चन नंबर छः को और आंसर दें। आप अच्छे से पहले पढ़ लें फिर आंसर दें। सिंपल क्वेश्चन है सभी। The condition in which the duration of the menstrual cycle is twenty one days और लेस is called. वह स्थिति जिसमें मासिक चक्र की अवधि इक्कीस दिन या इससे कम रह जाती है, इसे क्या कहा जाता है फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट, राइट आंसर बताएं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स और सभी पूछे गए रिपीटेड क्वेश्चन है। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। और फ्रेंड्स जितना हो सके आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट बॉक्स में भी आंसर दें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, एपीमिनोरिया। क्या होगा? एपीमिनोरिया। चलिए यहाँ पे एक्सप्लेन को देखते हैं हम कि वह स्थिति जिसमें मासिक चक्र की अवधि इक्कीस दिन या इससे कम रह जाती है जिसे एपीमिनोरिया कहा जाता है।
इसे पॉलीमिनोरिया के नाम से भी जानते हैं। यह एक सामान्य गर्भाशयी रक्तस्राव है जो प्रजनन क्षमता को प्रभावित करता है, क्योंकि ओव्यूलेशन के यहाँ पे ओवोलोन, ठीक है, ओवोलोन
आमतौर पर सामान्य अवधि से पूर्व हो जाती है। इसके प्रमुख कारणों में तनाव, रजोनिवृत्ति, असंतुलन आहार या असंतुलित आहार, हार्मोनल असंतुलन, हार्मोन्स इम्बैलेंस, यौन संचरित विकार आदि भी शामिल होते हैं। इन स्थितियों में कि जो पीरियड है, जो मासिक चक्र की अवधि है, वो 21 दिन या फिर और इससे अगर कम हो जाती है तो इसे एपीमेनोरिया कहा जाता है फ्रेंड्स, या फिर पॉलीमेनोरिया भी इसे कहा जाता है। तो जब ये सारी दिक्कतें होती हैं, जब आपके पीरियड का जो समय है वो कम होता चला जाता है, 21 दिन या इससे कम हो जाता है, तो क्या होता है, ये सारी समस्याएं होने लगती हैं। तनाव भी आपको, चिड़चिड़ापन, टेंशन रहेगा, रजोनिवृत्ति, ठीक है, असंतुलित आहार, हार्मोनल इम्बैलेंस भी हो जाएंगे, यौन संचरित विकार कुछ हो सकता है, वाइट डिस्चार्ज होने लगे या भी और भी कुछ प्रॉब्लमें हो जाती हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सात, पढ़ें क्वेश्चन नंबर सात को और आंसर दें। आप अच्छे से पहले पढ़ लें फिर आंसर दें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। Which vitamin is found deficient in a newborn baby?
आपने देखा होगा, जिन्होंने भी अस्पताल पे ड्यूटी की होगी, हॉस्पिटल में करते होंगे या पढ़ा होगा तो उन्हें पता होगा कि जो एक नवजात शिशु होता है उनमें किस विटामिन की कमी होती है। और आपने देखा होगा इंजेक्शन भी लगाए जाते हैं जब बच्चे भर्ती वगैरह होते हैं, छोटे बच्चे, तो उनमें इंजेक्शन भी लगाए जाते हैं विटामिन के। तो कौन सी विटामिन की कमी होती है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, विटामिन के के इंजेक्शन लगाए जाते हैं, जिसे नेथोक्विनोन कहा जाता है फ्रेंड्स, विटामिन के को। चलिए आप एक्सप्लेन को देखते हैं। विटामिन के रक्त के जमाव एवं रक्त को बहने से रोकने में मदद करता है या सहायक होते हैं। यह विटामिन नवजात बच्चों में बहुत कम पाया जाता है। जो नवजात बच्चे होते हैं उनमें क्या होता है, बहुत कम पाया जाता है, क्योंकि महिलाओं के प्लेसेंटा से गर्भ में पल रहे बच्चे को बहुत कम विटामिन के पाया जाता है या विटामिन के मिलता है, तथा स्त्रियों के दूध में भी बहुत कम विटामिन के मिलता है। विटामिन के मुख्य रूप से जीवाणु द्वारा बनाए जाते हैं। ये बैक्टीरिया नवजात बच्चे
विटामिन के को फ्रेंड्स बनाने वाले जो बैक्टीरिया होते हैं ये नवजात बच्चों में नहीं पाए जाते, ठीक है, स्वतः नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है। पढ़ें क्वेश्चन नंबर एट को फ्रेंड्स और आंसर दें। आप अच्छे से पढ़ लें फिर आंसर दें कि which is true
with kangaroo mother care. इनमें से क्या कंगारू मदर केयर के लिए सत्य है? बताएं फ्रेंड्स, कंगारू मदर केयर के लिए क्या सत्य है? Which is true with kangaroo mother care. इनमें से क्या कंगारू मदर केयर के लिए सही है? बताएं क्या होगा इसका right answer. Skin to skin contact. क्या होगा? Skin to skin contact, breast feeding, prevention from infection, त्वचा से त्वचा का संपर्क, स्तनपान संक्रमण से बचाव। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा। ठीक है, अब यहाँ पे एक्सप्लेन को थोड़ा सा देख लीजिए। कंगारू मदर केयर में त्वचा से त्वचा का संपर्क, स्तनपान और संक्रमण, संक्रमणों से जो इन्फेक्शन होते हैं उनसे बचाव शामिल है।
चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़ें, क्वेश्चन नंबर नाइन को और आंसर दें। आप अच्छे से पढ़ लें फिर आंसर दें। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। पढ़ें क्वेश्चन को। Which of the following drug is contraindicated in pregnancy? निम्नलिखित में से कौन सी दवा गर्भावस्था में परहेज है? बताएं friends. Which of the following drug is contraindicated in pregnancy? निम्नलिखित में से कौन सी दवा गर्भावस्था में परहेज है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। सभी, अ, सभी सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ठीक है, पढ़ें अच्छे से और आंसर दें। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन डी राइट होगा, एनालाप्रिल, इनालाप्रिल, ठीक है। ये जो, अ, दवा है ये क्या है, प्रेगनेंसी में परहेज है या कंट्राइंडिकेटेड है, मना है। यहाँ पे बाकी तो ये जितनी भी दवा है सभी दे सकते हैं आप। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा एक्सप्लेन में देखते हैं। एनालाप्रिन या फेलोडिपिन, एनालाप्रिन फेलोडिपिन नामक दवा गर्भावस्था में नहीं दिया जाना चाहिए, अन्यथा यह भ्रूण के लिए प्राणघातक साबित हो सकती है, ठीक है, इस वजह से नहीं दी जाती है। गर्भावस्था में निम्नलिखित दवाओं का प्रयोग किया जा सकता है।
अब यहाँ पे देखिए, मिथिलडोपा, क्लोनिडीन और एम्लोडिपिन, ठीक है,
ये आप दे सकते हैं। अब यहाँ पे थोड़ी दवाएं लिखी हैं, ये भी आप दे सकते हैं। सिट्राजिन भी दे सकते हैं, ये एलर्जी में काम होती है। आपने देखा होगा कि मैं जो गर्भवती महिलाएं होती हैं कभी कभी उनमें एलर्जी हो जाती है, तो आप सिट्राजिन सेफ है, प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ है। लोपेरामाइड, ये जो डायरिया हो जाता है, ठीक है, लेट्रिन वगैरह आने लगते हैं, जो डायरिया हो जाता है उसमें भी ये लोपेरामाइड आप दे सकते हैं गर्भवती महिलाओं को। गैस की जो टेबलेट होती हैं ये सिमेथिकोन दे सकते हैं, अगर गैस बन रही है तो सिमेथिकोन दे सकते हैं। बवासीर की अगर शिकायत है तो हाइड्रोकॉर्टिसोन या फिर विच हेजल दे सकते हैं। हार्ट बर्न के लिए कैल्शियम कार्बोनेट फैमोटिडाइन दे सकते हैं फ्रेंड्स। और योनि में ईस्ट या योनि में फंगल इन्फेक्शन हो गया है तो बाटोकोनाजोल या मिकोनाजोल ये आप टेबलेट सुरक्षित हैं प्रेगनेंसी में। अब यहाँ पे नोट देख लें, एनालाप्रिल नामक दवा का उपयोग हाई ब्लड प्रेशर में दिया जाता है। जो एनालाप्रिल नामक जो दवा है इसका जो उपयोग हाई ब्लड प्रेशर में दिया जाता है तथा इस दवा का उपयोग सी एच एफ के इलाज के लिए भी किया जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, आप इसे अच्छे से पढ़ लें और आंसर दें, ठीक है। पहले आप अच्छे से इसे पढ़ें फिर आंसर दें, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, पढ़ लें फिर आंसर दें। लास्ट क्वेश्चन है,
At the health care facility health workers can adequately protect vaccine by all the following measures except. स्वास्थ्य देखभाल सुविधा में स्वास्थ्य कार्यकर्ता निम्नलिखित सभी उपायों से टीकों की पर्याप्त सुरक्षा कर सकते हैं सिवाय एक को छोड़कर। तो बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, किसको छोड़कर सभी की सुरक्षा कर सकते हैं, बताएं। सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी फ्रेंड्स राइट होगा, store vaccine in door of refrigerator only, केवल रेफ्रिजरेटर के दरवाजे में टीके स्टोर करें, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक्सप्लेन को देख लेते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है।
स्वास्थ्य देखभाल सुविधा में स्वास्थ्य कार्यकर्ता निम्नलिखित उपायों से टीकों की पर्याप्त सुरक्षा कर सकते हैं। उचित वैक्सीन प्रशीतन उपकरणों में टीकों को रखकर, तापमान निगरानी उपकरणों का उपयोग करके, टीका वाहक में टीके का परिवहन करके। तो फ्रेंड्स ये लास्ट क्वेश्चन था। और फ्रेंड्स अगर आ, कोई भी कैंडिडेट ऑनलाइन क्लास लेना चाहता है तो हमारे इस नंबर पर संपर्क कर सकता है, seven nine eight five four seven three zero four two, ठीक है। आप इस नंबर पर कॉल सक, कर सकते हैं। अगर आप कॉल नहीं करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप के ज़रिए भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप में आप eight double zero nine zero three one six eight zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं, ठीक है, जो आपको उचित लगे अगर आप ऑनलाइन क्लास लेना चाहते हैं तो, ठीक है। और फ्रेंड्स ऑनलाइन क्लास के जो अभी जो फीस चल रही है पूरे कंप्लीट कोर्स के लिए, जो ANM के पूरे कंप्लीट कोर्स के लिए जो फीस अभी रखी गई है वो दो हज़ार रुपये है, ठीक है, दो हज़ार रुपये फीस रखी गई है। तो इंटरेस्टेड जो भी कैंडिडेट हैं आप हमें कॉल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, ऑनलाइन क्लास लेने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।